नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू Study24। दोस्तों, बिहार सरकार की ओर से सरकारी स्कूलों में मध्याह्न भोजन योजना चलाई जाती है, ये तो आपको भी पता होगा। तो दोस्तों, मध्याह्न भोजन योजना में जो है खाना बनाने वालों को रखा जाता है रसोइया के तौर पे और सहायक के तौर पे। तो इस बार जो है वैकेंसी बिहार सरकार की ओर से एमडीएम योजना के अंतर्गत निकाली गई है, यानी मध्याह्न भोजन योजना के अंतर्गत रसोइया सह सहायक की भर्ती निकाली गई है। नोटिस देख सकते हैं, नोटिस वगैरह जो है वो प्रकाशित कर दी गई है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे 23/9/2024 को ये वैकेंसी डिटेल जारी की गई है, जिसमें कहा गया है रसोइया सह चयन सहायक चयन के समय ही चयनित होने वाले रसोइयों को जो है स्वास्थ्य प्रमाण पत्र भी देना होगा। या और इसके नीचे जो है आपको वैकेंसी की पूरी डिटेल देखने को मिलती है। देखिए यहाँ से अगर हम शुरू करें तो यहाँ पे बताया जाता है, देख सकते हैं, विद्यालय में रसोइया सह सहायक की संख्या, विद्यालय में रसोइया सह सहायक की संख्या का निर्धारण कुल निम्नांकित छात्र छात्राओं के 85% संख्या के आधार पर मानते हुए निम्नवत निर्धारित किया जाए। यानी कि जो हर स्कूल में है, जैसे कि कोई स्कूल है जिसमें 1 से 25 बच्चे अगर पढ़ रहे हैं तो वहाँ पे एक रसोइया की बहाली होनी है और बहाली भी शुरू हो चुकी है। कैसे करना है आवेदन, ये सब जानकारी मैं आपको दूंगा, तो जल्दी से चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। देखिए, जहां 1 से 25 बच्चे हैं वहां एक रसोइया की भर्ती होनी है। जहां 26 से लेकर 100 बच्चे तक पढ़ रहे हैं वहां 2 रसोइया की भर्ती होने हैं। और जहां 200 बच्चे तक पढ़ रहे हैं, 100 से 200 बच्चे पढ़ रहे हैं, वहां पे 3 रसोइया की भर्ती होनी है। और जहां पे 201 से 300 बच्चे हैं वहां पे 4 रसोइया की भर्ती होनी है। वहीं 301 से 400 बच्चे अगर पढ़ रहे हैं तो 5 रसोइया की भर्ती होगी। और जहां पे 400 से 500 बच्चे पढ़ रहे हैं वहां पे 6 रसोइया सहायक की भर्ती की जाएगी। लेकिन जहां 500 से अधिक बच्चे पढ़ रहे हैं, एडमिशन है, तो वहां पे जो है अतिरिक्त प्रति 300 छात्र पे एक एक्स्ट्रा रखा जाएगा, यानी वहां 7 हो जाएगा। ठीक है, अगर 500 से 600 के बीच में है तो वहाँ पे 7 रसोइया की भर्ती होनी है। अब देखिए, इस भर्ती में योग्यता जो है निर्धारित की गई है, आप देख पा रहे होंगे। देखिए यहाँ पर योग्यता निर्धारित की गई है। रसोइया सह सहायक की योग्यता, कोई भी स्वस्थ स्त्री, ठीक है, स्त्री अथवा पुरुष रसोइया सह सहायक के रूप में कार्य पर लगाए जाने के लिए योग्य माना जाएगा, जो निम्नलिखित शर्तों को प्रतिपालन करते हैं। यानी जो भी कोई भी व्यक्ति जो स्वस्थ, शारीरिक रूप से स्वस्थ है वो इसमें आवेदन कर सकता है, इसमें चयन अपना करवा सकता है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, स्त्री हो या पुरुष हो। उम्र देखिए यहाँ पे बताया गया है, कम से कम आपकी उम्र 18 साल होनी चाहिए और अधिकतम जो है ज़्यादा से ज़्यादा उम्र जो है वो 40 साल होनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
और देखिए आवेदन करने के लिए उसी ग्राम पंचायत के निवासी होना चाहिए जिस ग्राम पंचायत के विद्यालय में रसोइया के लिए आप आवेदन करेंगे, करना चाहते हैं, ठीक है। तो उसी ग्राम पंचायत का निवासी होना चाहिए, यानी आपके नज़दीकी स्कूल जो होगा उसी में आपका चयन होगा, ठीक है। अब देखिए इसमें किसका किसका चयन नहीं होगा वो यहाँ पे बताया गया है। कोई भी नेता या मुखिया या वार्ड सदस्य या सरपंच, पंच, आशा, आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका जो है वो उनके परिवार या वो खुद कोई भी इसमें से शामिल नहीं हो सकता है इसमें रसोइया में, ठीक है। चाहे वो पुरुष हो या महिला हो, या फिर जो स्कूल के टीचर वगैरह हैं तो उसके परिवार वाले या खुद वो किसी नहीं रह सकते हैं रसोइया के रूप में। जब भी रखना है तो वो उसी गांव का ग्राम पंचायत के किसी साधारण व्यक्ति को रखना होगा, जैसे कि यहाँ पे बताया गया है। एक परिवार से एक ही रसोइया सह सहायक के को कार्य पर रखा जा सकता है। और देखिए यहाँ पे रसोइया जो है किसी प्रकार की बीमारी उसको वगैरह जो है संक्रमित रोग वगैरह नहीं होना चाहिए, क्योंकि बच्चों को खाना देना है इसलिए संक्रमित रोग नहीं होना चाहिए, ठीक है। यही चीज़ें बताई गई है। और देखिए इसका चयन कौन करता है और इसका बहाली कौन करेगा, क्योंकि बहाली जो है वो शुरू हो चुकी है। देखिए बहाली जो है वो आपका शुरू जो हुआ है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे डेट वगैरह रोजगार बिहार डॉट कॉम पे उपलब्ध करवा दी गई है डेट वगैरह के लिए। और देखिए यहाँ पे बताया गया है तेईस नौ दो हज़ार चौबीस से जिस दिन से नोटिस आया है, नोटिस मैंने आपको दिखाया ही किस दिन का नोटिस है, तो तेईस नौ दो हज़ार चौबीस को ये नोटिस आई है और उसी दिन से आवेदन भी शुरू हो चुका है। तो तेईस नौ से लेकर देख सकते हैं तेईस नौ से लेकर तीस दिसंबर 2024 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, यानी आ, इसमें चयन अपना करवा सकते हैं, कोई पैसा नहीं लगेगा, ठीक है। उम्र यहाँ पे भी बताई गई है अठारह से चालीस साल होनी चाहिए। कोई भी स्वस्थ स्त्री पुरुष अथवा स्त्री अथवा पुरुष शामिल हो सकता है इसमें। और देखिए रसोइया की संख्या के बारे में भी मैंने आपको बता ही दिया है। और आवेदन कैसे करना है उसके बारे में यहाँ पे जानकारी आपको बताई गई है, जैसे कि विद्यालय स्तर पर रसोइया सह सहायक को विद्यालय शिक्षा समिति और विद्यालय के हेडमास्टर के द्वारा बहाल करने की जिम्मेदारी दी गई है। इसलिए जो भी व्यक्ति या महिला आवेदन करना चाहते हैं वो अपने नज़दीक के स्कूल में जाकर हेडमास्टर से संपर्क करेंगे, क्यों फॉर्म वगैरह जो है उन्हीं के पास उपलब्ध करवाया गया है हेडमास्टर के पास, तो आप उसी से जाके अपना फॉर्म भी ले सकते हैं और भरकर उसके पास जमा कर सकते हैं। देखिए इसमें चयन एक ही तरीका है कि कुछ तो आपको करना पड़ेगा खर्चा वगैरह जो है, क्योंकि बिना लिए दिए तो ये सब करने वाला नहीं है, हमेशा भ्रष्टाचार से ही ये सब पोस्ट भरे जाते हैं, तो बिना लिए दिए कुछ होने वाला है नहीं, ठीक है।
तो हेडमास्टर से संपर्क कर लीजिएगा और उसी ग्राम पंचायत में संपर्क करिएगा जिस ग्राम पंचायत में आप रहते हैं, यानी आप अपने नज़दीक के स्कूल में ही इसमें बहाली अपना करवा सकते हैं। अब बात करते हैं पैसा वगैरह कितना मिलेगा। तो देखिए, रसोइया सह सहायक का मासिक मानदेय भारत सरकार द्वारा निर्धारित किया जाता है, अतः भारत सरकार द्वारा प्राप्त दिशा निर्देश के अनुसार इसमें परिवर्तन किए जाते हैं। देखिए, पहले इसमें छः सौ रुपया था, फिर बीच में देखिए बढ़ा के जो है अब एक हज़ार रुपया कर दिया गया है। इसी प्रकार से हर साल जो हो सकता है इसमें बढ़ोतरी की जाए। तो अभी तो फिलहाल जो है वर्तमान में एक हज़ार रुपये महीना के दर से मानदेय दी जाती है, और जो कि हर महीने के सात तारीख को उनके खाते में आरटीजीएस या नेफ्ट के माध्यम से या चेक के माध्यम से रसोइयों को दिया जाता है पैसा। और देखिए, यहाँ पे एक चीज़ और बताया गया है कि संसाधन के अभाव में आकस्मिक रूप से यदि किसी माह में मध्याह्न भोजन बंद होता है तो भी रसोइया सह सहायक को भुगतान जारी रखा जाएगा। यानी कि अगर स्कूल बंद है किसी महीने में, किसी कारणवश छुट्टी है, तो तो भी जो है पैसा आपका कटेगा नहीं, वो आपका मानदेय जो है आपको मिल जाएगा, सैलरी आपको दे दी जाएगी। अब देखिए, एक चीज और इसमें दी गई है, अगर कोई रसोइया सह सहायक तीन दिनों से अधिक अनुपस्थित रहती है, यानी अपने काम पे नहीं जाती है, तो वो प्रधानाध्यापक की अनुमति लेकर अपने बदले किसी अन्य व्यक्ति को कार्य पर नहीं भेजती है। तो देखिए, अगर आप नहीं जाते हैं स्कूल खाना बनाने, तो आप किसी व्यक्ति को हेडमास्टर की अनुमति लेकर किसी भी व्यक्ति को भेज सकते हैं खाना बनाने के लिए, ठीक है, क्योंकि ये ज़रूरी है बच्चों के लिए। तो आपको ना जो है एब्सेंट नहीं करना है, आप जाएं या आपके बदले कोई जाए, लेकिन जाना ज़रूरी है, यही यहाँ पे बताया गया है। अगर आप लगातार पंद्रह दिनों तक नहीं जाएंगे तो आपका कार्य जो है वो समाप्त कर दिया जाएगा। हालांकि इसमें सैलरी बहुत कम है, एक हज़ार रुपये महीना है, लेकिन अभी जो है इसका डिमांड किया जा रहा है, हो सकता है इसमें बढ़ोतरी किया जाए, पाँच छः हज़ार रुपये किया जा सकता है, और चुनाव आते आते हो सकता है इसमें जो है बढ़ोतरी कर दी जाएगी। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों जानकारी आपको समझ में आ चुकी होगी। रसोइया की बहाली शुरू हो चुकी है, तो आप अपने नज़दीकी स्कूल से संपर्क करें, वहीं से आपका आवेदन भी होगा और वहीं से चयन भी किया जाएगा। बाकी जानकारी आपको रोजगार बिहार डॉट कॉम पे मैंने बता ही दिया है कि यहाँ से आप लोग देख सकते हैं रोजगार बिहार डॉट कॉम पे आके। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।